Hello friends, आज का हमारा topic है How you can convert your Word file into PDF तो Word file में mostly हमारे जो office के जो work होते हैं वो mostly हम PDF File में ही convert करके हमें इमेल करनी होती है अपने जो भी file के जो आजकल की जो documents होती है तो आज मैं आपको बता रहे हूं कि कैसी अगर आप Word में काम कर रहे हैं तो आप उसको कैसे PDF में convert कर सकते हैं, तो first आपका suppose कि कोई भी document है, यह मैंने अलड़ी एक document create कर रख है, तो आपको you just have to select office button, then you have to select save as option, here you can see, आप देख सकते हैं आप पे PDF और XPS option, you have to select this option, now you have to write here file name, whatever you want to give, आप जो भी file name देना चाहते हैं, वो आप यहां पे लिख देंगे आप कुछ भी लिख देते हैं, यहां पर file की name के बाद आपको dot extension देनी है, वैसे तो नहीं भी देंगी तो भी कोई बात नी, because already यहां पर आप देख सेते हैं, save as type PDF, यहां पर already यहां पर लिखा है, तो by default भी आपका जो system है, वो यहां पर इसको PDF में ही extension लिख देगा, but आप खुछ से भी दे सकते हैं, यहां पर PDF, मैंने यहां पर दे दिया है, then you have to select publish option, publish को हमने select करने के बाद, अभी मैं आपको दिखा रहे हूं, हमारी जो यह file है, यह PDF में convert हो चुकी है, यह देखिए, यह हमारी जो file है, जो अभी मैंने word में create किया है, इसको हमने without internet, अगर आपक connection नहीं है, इस case में आप क्या कर सकते हैं, word की file को word को ही use करके, आप PDF में convert कर सकते हैं, and अगर आपके पास internet connection है, तो यहां पर बहुत सारे और option भी है, like you can, आप को भी browser जो भी use करते हैं, आप उस browser को select करेंगे, and then you have to type here, in search bar, convert word file, to PDF, online, तो यहां पर बहुत सारी website है, दोस्तों, जिससे use करके, आप online भी, आप convert कर सकते हैं, तो जैसे मैं यहां पर small PDF, यह एक website है, यहां पर हमने select किया, यहां पर यह option दे रखा है, choose file, यह तरीका है, दोस्तों, अगर आप online convert करना चाहते हैं, तो आप online भी कर सकते हैं, तो कोई भी अगर file है, आपकी, यहां पर दे रखी file है, आप उनको select करेंगे, then open पर click करेंगे, आपकी file upload हो रही है, convert हो रही है, अब देखें, यहां पर आपको message दे दिया है, कि आपका जो file है, वो convert हो चुका है, अब आपको download की option को select करना है, यह देखें, आप इस area में द देखेंगे, यहां पर लिखेंगे, आपकी file का name, जो convert हो चुका है, PDF में, अब आपको क्या कहना है, download पर click करना है, download करने के बाद आपकी file है, यह online, यहां पर देखें, file जो है, यह में open, अभी अभी जो हमने convert किया, PDF में, यह वही file है, जिसको हमने word में किया था, और यह PDF म convert हो चुका है, तो दोस्तों, अगर आपके पास internet connection नहीं है, तो यह सबसे best तरीका है, word में file को आप बनाएए, and then you can convert your PDF file into, sorry, your word file into PDF, अगर आप online convert करना चाहते हैं, तो भी आपके पास बहुत सारी website है, online, आप online भी से convert कर सकते हैं, दोस्तों, अगर आज की मेरी information आपको पसं my channel